Mitras IAS में आपका स्वागत है और मैं हूं निमिष कपूर। आज हम जानेंगे why has India Canada ties worsened, Bharat और कनाडा में रिश्ते क्यों खराब हो रहे हैं। तो there have been series of events जिसको हम स्टेप बाय स्टेप समझेंगे और जानेंगे कि आज के दिन क्यों ये uh, रिश्ते जो है इस लेवल पर आ गए हैं जहां आज तक के लोएस्ट गिने जा रहे हैं दोनों देशों में। तो सबसे पहले Canadian prime minister Justin Trudeau ने एक्यूजेशन लगा आ, लगाया भारतीय रॉ पर कि आ, जो है कि जो hardeep singh nijjar जो कि खालिस्तानी टेररिस्ट इंडिया जिसको एक्यूज़ करता है, उसको जून के महीने में, जून 2023, सरे एक शहर है ब्रिटिश कोलंबिया स्टेट में, वहाँ भारतीय रॉ एजेंट्स ने मारा। ये एक्यूजेशन है और इसके लिए उन्होंने बोला कि हमारे पास क्रेडिबल इंटेलिजेंस है। इस चीज़ के ऊपर एकदम एक डिप्लोमेटिक रो बन गई। देयर आफ्टर उसके बाद फॉरेन मिनिस्टर जो कनाडा के थे उन्होंने अनाउंस किया <clears throat> कि जो इंडियन डिप्लोमेट हैं, सीनियर इंडियन डिप्लोमेट, उनको इंडियन एम्बेसी से एक्सपेल कर दिया गया है। तो it resulted in suddenly frosting of relationship. इतना बड़ा स्टेप कनाडा ने लिया और इंडिया चुप रहकर नहीं देख सकता था। इंडिया ने रेसिप्रोकेट किया। फर्स्टली जो है Canadian high commissioner in India उनको समोन किया, फिर उनको बताया गया कि उनके भी एक सीनियर डिप्लोमेट को निकाला गया है, और उसके बाद भारत ने सारे चार्जेस को डिनाई किया और finally India is also suspended new visas for Canadians into India, जो कि बहुत बड़ा स्टेप है। इसीलिए looking at all this, you know, we clearly can say that the relationship of India and Canada are at all time low. तो इम्पैक्ट क्या होगा इस मूव का on India-Canada relations? So first of all, long term effects for the ties. You know, relationship build करने में बहुत टाइम लगता है, बट उसको डिसरप्ट करने में लिए, के लिए एक सिंगल इवेंट बहुत है। तो ये जो इवेंट है इससे बहुत लॉन्ग टर्म इफेक्ट पड़ेगा, खासकर अगर ये जो करंटली लिबरल गवर्नमेंट है कनाडा में वो रहती है तो I believe India के साथ रिश्ते खासा अच्छे या you can not expect कि वो सेम रहें, बेहतर रहें लॉन्ग टर्म के लिए। uh, ये मूव जो है शॉर्ट साइटेड मूव गिना गया है और स्पेशली इंडिया ने इसको कहा है कि ये मूव पॉलिटिकल इन नेचर है। That means कि political considerations of the government, central government of Canada को देखते हुए उन्होंने ये स्टेप लिया है, राइट।
सबसे बड़ा इफेक्ट अगर कोई होगा तो वो इंडियन डायस्पोरा को होगा, क्योंकि बहुत बड़ा एक इंडियन यू नो डायस्पोरा है जो कनेडियन सिटीज़न है, राइट। uh, तो कनेडियन सिटीज़न जो है उनको सिंस सस्पेंड हो गया है इंडियन वीज़ा, दैट मीन्स जो इमीडिएट ट्रैवल के लिए वीज़ा अवेलेबल रहते थे या फेस्टिवल्स और वेडिंग्स के लिए, as you know upcoming season है, तो बहुत ही uh, लोग जो है नहीं आ पाएंगे, ठीक है। तो इसलिए एक वो चैलेंज है। उन setback to economic relations, as you know both दोनों देश आपस में अभी बातचीत चल रही थी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के ऊपर, डिस्कशंस चल रही थी, but this is a big setback because both the countries have currently paused, temporarily suspended the talks on free trade agreement, जिससे दोनों देशों के लिए ट्रेड में बहुत इजाफा होता। Shows Canadian double standards, Canadian government के डबल स्टैंडर्ड्स, कनाडा के कनाडा के डबल स्टैंडर्ड्स दिखाता है ये एक्शन, क्योंकि 2020 में सिमिलरली एक बलोच एक्टिविस्ट थी, उनको शॉट डेड किया गया और उसको एक्यूजेशन आईएसआई पे लगाया जाता है, बट कैनेडियन गवर्नमेंट ने आज तक उस पर कोई एक्शन नहीं लिया, जबकि ये एक without any concrete evidence Canada ने एक्यूज किया है भारत को। ये इंडियन स्टूडेंट्स को जो स्टडी करने जाते हैं कनाडा, उसको बहुत ज़्यादा अफेक्ट करेगा। यस, yes, uh, उसका रीज़न ये है कि अराउंड you know 8 lakh students जाता है ऑन एन एवरेज इस वक्त जो पढ़ रहा है कनाडा में, राइट, वो इंडियन है। उसमें से भी 5 लाख पंजाबी स्टूडेंट है जो पंजाब से जाता है। बहुत ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट किया है इनकी फैमिलीज़ ने uh, वहाँ के एजुकेशन। अगर कोई ना कोई इशू हो जाता है और कल को इनके वीज़ा सस्पेंड हो जाते हैं, इनको काफ़ी लोगों को जो है वापस भेज दिया जाता है, तो एक कंसर्न उनके दिमाग में है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा पैसा उन्होंने उनकी एजुकेशन के लिए लगाया है। कहीं ना कहीं ये बोला जाता है टेन बिलियन डॉलर एंड ये कनाडा एनुअली स्टूडेंट से कमाता है, तो you can understand कितनी बड़ी उनके लिए भी एक इंडस्ट्री है, एजुकेशन इंडस्ट्री। तो अभी मैं आपको कुछ फैक्ट्स प्रेजेंट करना चाहता हूँ कि कनाडा की total Indian population, basically Indian means जो इंडियन डिसेंट और इंडियन ओरिजिन से आती है, वो अबाउट 3.7% ऑफ ये ऑफिशियल डेटा है इनका, लेकिन हालांकि uh, ये आने वाले टाइम में सिर्फ बढ़ता दिख रहा है, राइट। उसका रीज़न ये है कि a lot of recent immigration जो हुई है वो इंडिया से है, राइट। तो 3.7 that is nearly 1.4 million जो है आउट ऑफ 337 मिलियन जो कनाडा की पॉपुलेशन है वो इंडियन डिसेंट की है, राइट।
तो ये भी इंपॉर्टेंट डेटा है समझने के लिए जब हम India-Canada relations को समझ रहे हैं। दूसरा है कि दोनों देशों की bilateral ट्रेड करीब करीब nine billion dollar US dollar जो मैं बात कर रहा हूँ वो ये ट्रेड है, राइट। नियरली 4.5 बिलियन डॉलर के इक्विवेलेंट दोनों देश एक्सपोर्ट करते हैं, that means total. सो लेकिन अगर आप देखेंगे कनाडा से India majorly mineral products, paper goods हैं, वेजिटेबल प्रोडक्ट्स, वेजिटेबल प्रोडक्ट्स में कई टाइप की दाल आती है, पल्सेस आते हैं जो भारत इंपोर्ट कराता है, राइट। मेटल्स हैं, chemical products. So if you see basically raw materials ज़्यादा है, रॉ मटीरियल ज़्यादा रहेंगे। बट इन इंडिया से Canada chemical products, textiles, metals, machines, vegetable products, plastics, food stuffs और आइटम्स हैं। तो Canada India bilateral trade in terms nine billion dollar बहुत ज़्यादा नहीं मैं गिनूंगा क्योंकि इंडिया और यूएस के इस वक्त है अराउंड 172 बिलियन डॉलर्स। तो कहीं ना कहीं ऑफकोर्स ये दोनों के रिलेशनशिप को इम्पैक्ट कर रहा है और इकोनॉमी को इम्पैक्ट कर सकता है, but not to end. That is why India has taken a calculated risk also and exerted pressure on Canada about what has happened, right? International students की बात करें, जो टोटल 40% ऑफ स्टूडेंट्स जो कनाडा में पढ़ते हैं इस वक्त इंटरनेशनल स्टूडेंट्स, वो इंडिया से आते हैं। तो ये भी आपको क्लियरली बताता है इंडिया की इस वक्त क्या अप्रोच होनी चाहिए इस। So India shouldn't bow down to international pressure. यहाँ इंटरनेशनल प्रेशर खासकर फाइव आईज अलायंस जो है उससे आ सकता है। ये पांच देश हैं जो एक इंटेलिजेंस अलायंस है, पांच देशों Canada, US, UK, Australia and New Zealand के बीच में, वहाँ से प्रेशर आ सकता है। तो India shouldn't bow down, India should use its diplomatic outreach to gather support. पिछले कुछ सालों में जो इंडिया ने अपनी डिप्लोमेटिक आउटरीच को बढ़ाया है उसको यूज़ करते हुए सपोर्ट गैदर कर सकता है। जैसे कि जापान ने रिसेंटली ये कंडेम या इस uh, में इंटरफेयर करने से मना किया despite Canada trying to you know tell them to. So वो भी एक इंडिया के डिप्लोमेटिक आउटरीच की वजह से है। Continue, India should continue to assert counter pressure on Canada, जैसे कि मेजर्स के थ्रू आउटराइट uh, जो है फैक्ट्स और you know सी प्रेशर अलग अलग तरीके से होता है। इंटरनेशनल प्रेशर होता है, मीडिया प्रेशर होता है, ऑल्सो फैक्ट बेस्ड और in terms of actions. India ने जैसे एक्शन लिया uh, रोकने का वीज़ा, वो भी एक प्रेशर है, प्रेशर टैक्टिक है। Try to can try to counter, so I try to counter Canada's double standards, ठीक है। तो लाइक like, जैसे मैंने पहले बताया कि ह्यूमन राइट्स रिकॉर्ड में जैसे बलोच एक्टिविस्ट को मार दिया गया, उस पर कनाडा कुछ नहीं बोला, बट इस केस में जो डेजिग्नेटेड टेररिस्ट था एनआईए की तरफ से, उसको जब वहाँ मारा गया तब इंडिया को टारगेट करना क्लियरली शो करता है कनाडा का डबल स्टैंडर्ड। तो इसको भारत ने प्रोजेक्ट किया है। इवन रिसेंटली एफएम हमारे फॉरेन मिनिस्टर ने भी अभी रिसेंटली न्यूयॉर्क में ये बोला, it shows the West and specifically Canada's double standards and India should continue to counter Khalistani terrorist by following rule of law. जो रूल ऑफ लॉ है, इंटरनेशनल नॉर्म्स है, उसको फॉलो करते हुए इनको काउंटर करने की ज़रूरत है। Right, this is the currently the state of relationship between both the countries, and let's quickly go on to the question of the day. How the disruption in India-Canada relations affect their trade relations? Discuss. मैंने क्लियरली बताया ट्रेड रिलेशंस में क्या-क्या एस्पेक्ट्स हैं और, uh, FTA जो है करंटली, uh, स्टॉप्ड है, राइट। इससे क्या होगा, जो ग्रोथ होगी ऑफ इकोनॉमिक रिलेशंस वो, uh, बेसिकली उसको, uh, स्लो हो जाएगी या डिक्रीज हो जाएगी, इसका खतरा है, राइट। और कनाडा की इकोनॉमी के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है India, because India is economy of scale. Okay, India is a huge country with a population of 1.4 billion, whereas Canada is a country of only 3.7 crore. So you can understand that can India-Canada relation से trade relation of course affect होंगे, जो slow हो जाएंगे या decrease हो जाएंगे over the time. Uh, you know, Canada को ज़्यादा असर पड़ने के chances हैं क्योंकि it is an economy of scale. Uh, India is an economy of scale और Canada की जो market, uh, है छोटी है, whereas India's market is huge, right? तो इन एस्पेक्ट्स पे आप जाइए, डेटा लेके आइए, जो मैंने पहले नाइन बिलियन डॉलर का डेटा बताया था, uh, तो इन एस्पेक्ट्स पे आप बात कर सकते हैं इस क्वेश्चन में, right? So this was it with respect to where is India-Canada relationship heading, and, uh, basically this is how you need to understand this topic. For more such, uh, issues, uh, you know, stay connected with Mitras IAS, and thank you so much.